हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सिर्फ एक कप कच्चे चावल और दो बूंद तेल से बना सुपर टेस्टी सुपर स्पॉन्जी नाश्ता, जिसे आप कभी भी सिर्फ 10 से 15 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। और ये खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी है कि घर में बच्चे हो या बड़े, ये नाश्ता सभी को बहुत पसंद आएगा। ये नाश्ता टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी बहुत है। तो फिर चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे घर में रखे हुए एक कप चावल ले लिए हैं। तो आप जो भी चावल घर में रेगुलर यूज़ कर सकते हैं वो ले लें। अब आप इसे अच्छे से वॉश कर लें और वॉश करने के बाद इसे इसे चार से पाँच घंटे के लिए भिगा दें। अगर आप इसे सुबह बना रहे हैं तो रात को भी भिगा सकते हैं, या फिर शाम की छोटी मोटी भूख में बना रहे हैं तो आप इसे दिन में भी भिगा सकते हैं। बस यहाँ पे जो चावल है चार पाँच घंटे अच्छे से भीगे हुए होने चाहिए। तो मैंने यहाँ पे चावलों को चार से पाँच घंटे के लिए भिगा लिया है। ये नाश्ता मैं शाम को बना रही हूँ। अब हम इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे भीगे हुए चावलों का और इसे एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसके साथ साथ ही हम इसमें एक कप, जिस कप से नाप के चावल लिए हैं उसी कप से नाप के एक कप ताज़ा दही डाल देंगे और इसमें डाल देंगे एक तिहाई कप के जितनी सूजी, मतलब कि पाँच टेबल स्पून के जितनी हम इसमें सूजी डालेंगे। सूजी आप इसमें मोटी या बारीक कैसी भी ले सकते हैं। दो से तीन चम्मच इसमें पानी डाल देंगे और इसका हम एक महीन पेस्ट बना लेंगे, मतलब एकदम स्मूथ पेस्ट बनाना है, ज़रा भी इसमें चावल के चंक्स नहीं रहने चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एकदम महीन पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। इसी तरह का एकदम चिकना पेस्ट आपको बनाना है। अगर ज़रूरत लगे तो आप एक से दो चम्मच पानी इसमें और ऐड कर सकते हैं। अभी जो पेस्ट बना है इसे हम एक बड़े मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और हम इसे ढक के रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए, जिससे कि जो इसमें हमने सूजी डाली है वो एकदम अच्छे से फूल जाएगी। जब तक हम इस नाश्ते के साथ खाने के लिए एक चटपटी सी चटनी तैयार कर लेते हैं, उसके लिए एक पैन में मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच तेल गरम किया है। उसमें एक चौथाई चम्मच उड़द दाल, एक चौथाई चम्मच चना दाल और एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से भून जाने देंगे। दो तीन कलियाँ लहसुन की डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ के प्याज को रफली चॉप करके डालेंगे और सारी चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से भून लेंगे जब तक कि प्याज और लहसुन अच्छा सा आ, मतलब इस पर अच्छा सा ब्राउन कलर नहीं आ जाता है। उसके बाद एक मीडियम साइज़ का टमाटर है, रफली चॉप करके लिया है, ये इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने खट्टा टमाटर यूज़ किया है। अगर आप देसी टमाटर की जगह जो हाइब्रिड वाला वो यूज़ कर रहे हैं तो आप थोड़ी सी इमली भी डाल सकते हैं इसमें। दो सूखी लाल मिर्चें डाल देंगे और नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। मिर्चें भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब सारी चीज़ों को हमें तब तक भून लेना है जब तक कि टमाटर इसमें अच्छे से थोड़े से भून नहीं जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा मशी नहीं करना है। जैसे ही टमाटर हल्के से भून जाएंगे हम इसमें ऐड कर देंगे एक से डेढ़ चम्मच के जितनी रोस्टेड चना दाल। अगर ये नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। थोड़े से फ्रेश कड़ी पत्ते डाल देंगे और सारी चीज़ों को हम फिर से एकदम अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टमाटर हमारे अच्छे से भून गए हैं और जब हम इसको स्पैचुला से प्रेस कर रहे हैं तो ये दब रहे हैं। बस इसी स्टेज तक आने तक हम इन सारी चीज़ों को पकाएं। उसके बाद अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। और जब ये मिक्सचर एकदम अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम इसको मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
तो यहाँ पे देखिए मिक्सचर हमारा बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो इस सारे ही मिक्सचर को हमें एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र करना है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसकी चटनी पीसने के लिए। नमक अगर आपको कम या ज़्यादा लगे तो नमक और ऐड कर सकते हैं और अब हम इसकी एक स्मूथ सी चटनी बना लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारी एक बढ़िया सी चटपटी सी चटनी बनके तैयार हो गई है, जो इस नाश्ते के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब इस चटनी के टेस्ट को और बढ़ाने के लिए इसमें थोड़ा सा तड़का लगाएँगे। तो एक तड़का पैन में एक टेबल स्पून तेल गरम किया है, इसमें थोड़ी सी राई और एक सूखी लाल मिर्च को इसे छोटे टुकड़ों में तोड़ के डाला है, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे और बस इस तड़के को हम अपनी चटनी पर डाल देंगे और एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारी चटनी हो गई है बन के तैयार। आप इसे इडली, डोसा, बड़ा या फिर इस तरह के किसी भी नाश्ते के साथ एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे बैटर को रखे हुए आधा घंटा हो चुका है। देखिए बैटर पहले से हमारा गाढ़ा हो गया है। इसी तरह की कंसिस्टेंसी का बैटर हमें चाहिए, इससे ज़्यादा पतला आपको नहीं करना है। अब इसके टेस्ट को और एनहेंस करने के लिए इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके ऐड कर देंगे। दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्चें डाल देंगे, नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और एक टेबल स्पून के जितना हम इसमें ऑयल डाल देंगे। पहले सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने से क्या होगा, जो हमारा नाश्ता है ना, जब हम खाएँगे तो हमें ड्राई ड्राई नहीं लगेगा, अच्छा सा एकदम मॉइस्ट और एकदम सॉफ्ट बनेगा। अब इस पूरे बैटर को हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेंगे, जैसे कि हमारा जो बैटर है वो एकदम लाइट और एकदम फ्लफ़ी हो जाएगा। अब हमें जिस भी बर्तन में ये नाश्ता बनाना है उसे हम थोड़ा सा ऑयल डाल के ग्रीस कर लेंगे। मैं यहाँ पे आज इस तरह के केक टिन में बना रही हूँ। अगर आपके पास स्टीमर है या ढोकला प्लेट वगैरह है तो आप उसमें भी बना सकते हैं, ढोकला स्टीमर में, या फिर घर की किसी थाली में भी बना सकते हैं। पर जिस भी चीज़ में आप उसको बना रहे हैं उसे ऑयल डाल के पहले अच्छे से इस तरह से ग्रीस कर लें। अभी जो बैटर है इसमें हम डाल देंगे एक सैशे इनो का। इसमें एक टीस्पून इनो होता है और क्योंकि हम ये नाश्ता इंस्टेंट बना रहे हैं तो इसमें हमें इनो की ज़रूरत पड़ेगी। इनो डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि इनो पूरे बैटर में एकदम अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता है। और जैसे जैसे इनो आप इसमें मिक्स करेंगे आप देखेंगे कि हमारा बैटर जो है वो एकदम लाइट हो गया है और काफ़ी अच्छे से फूल जाएगा। तो बस तुरंत जैसे ही इनो पूरे बैटर में मिक्स हो जाए, इसे हमें ओवर मिक्स बिल्कुल भी नहीं करना है। तुरंत ही हम इसे ग्रीस करे हुए अपने केक टिन या फिर जो भी थाली में आप यूज़ कर रहे हैं उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे।
ऊपर से थोड़ी सी
मिर्ची का पाउडर या फिर काली मिर्च का पाउडर इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे, दिखने में और ज़्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में पहले ही पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। तब हम अपना ये जो केक टिन है ना, ये इसमें डाल देंगे, इसका ढक्कन लगा देंगे।
और इसे 15 मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे कुक कर लेंगे। ध्यान रहे कि पानी में जो बॉयल है वो बने रहना चाहिए और स्टीम एकदम बनती रहनी चाहिए। इस बीच अगर आपको लगता है कि पानी कम हो गया है तो पानी आप कढ़ाई में और ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं, नाइफ़ से एक बार टेस्ट करके देख लेते हैं। देखिए नाइफ़ एकदम क्लीन आया है, इसका मतलब हमारा ये जो नाश्ता है वो बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। तो बस गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे और इसे बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। जब ये गरम गरम है तब आप इसे इस तरह से ना निकालें, जब ठंडा हो जाए तब आप इसे निकालें। तो यहाँ पे हमारे जो नाश्ता है बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। तो पहले किसी चाकू की हेल्प से इस तरह से इसके एजिस को हम थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे, जिससे कि जो नाश्ता है ना वो थाली में से या फिर केक टिन में से बहुत आसानी से निकल जाएगा।
उसके बाद जिस तरह से हम ढोकला के पीसेस करते हैं ना, उस तरह से हम इसके पीसेस कर लेंगे। इसके पीस आप छोटे या बड़े जैसे आपको पसंद हो उस तरह से कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मेरे काटने से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये जो हमारा नाश्ता है वो कितना सुपर सॉफ्ट और एकदम स्पॉन्जी बना है। और यहाँ पे मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ, ये देखिए कितना सॉफ्ट, कितना जालीदार, कितना स्पॉन्जी हमारा ये नाश्ता बन के तैयार हुआ है। और आप देख सकते हैं इसमें कितनी बड़ी-बड़ी जाली आई हुई है। और आपने देखा इसको बनाने में हमने तेल का भी बहुत कम यूज़ किया है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी ये नाश्ता बनता है। आप इसे सुबह के नाश्ते में या फिर शाम को बच्चों की छोटी-मोटी भूख में चाय के साथ बना के सर्व कर सकते हैं। ये घर में सभी को बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सारा ही नाश्ता इस तरह से केक टिन में से बाहर निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट, कितना मुलायम, कितना जालीदार और कितना स्पॉन्जी हमारा ये नाश्ता बन के तैयार हुआ है। मुझे तो फ्रेंड्स ये खाने से ज़्यादा ना देखने में ही बहुत अच्छा लग रहा है। अब इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए इस पर छोटा सा तड़का लगा लेंगे। तो एक टेबल स्पून ऑयल गरम करेंगे, उसमें डाल देंगे थोड़ी सी काली सरसों डाल देंगे, थोड़ी सी राई डाल देंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे और थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे। बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे तेल में और इस तड़के को हम अपने नाश्ते के ऊपर डाल देंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, धनिया से इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है। और बस इस तड़के को हम क्या करेंगे, पूरे नाश्ते में एकदम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार इस तरह से ये चटनी और ये कच्चे चावल का बना नाश्ता अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.